जय श्री राम, हमारी एक और वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम अमित और ये अपने सामने खड़ी हुई है 2024 renault kiger और ये इसका RXL variant जो कि इसका सेकंड बेस मॉडल है। एक्स शोरूम आपको कॉस्ट करता है 6,60,000 रुपये। देखेंगे इस प्राइस पॉइंट पे गाड़ी हमें क्या क्या फीचर्स ऑफर करती है, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। और भाई अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल कलर का बटन है ना उसको प्रेस करके कर लो हमारे चैनल को सब्सक्राइब। इसमें आपके कोई पैसे वगैरह खर्च नहीं होने वाले, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो बिना किसी देरी के करते हैं शुरू। और एक चीज़ पहले बता दूं, इस मॉडल में, इस सेकंड बेस मॉडल में आपको इतने फीचर्स मिल जाएंगे ना जो शायद ही आपने किसी और गाड़ी में देखे होंगे। और SUV segment की ये गाड़ी है, तो बात करते हैं इसके बारे में। सामने बड़ा सा मिल जाता है आपको Renault का लोगो जो कि पूरा क्रोम में है और इसकी जो फ्रंट ग्रिल है वो आपको मैट ब्लैक कलर में मिलती है with chrome texture, chrome accent. देखने में गाड़ी की जो फ्रंट लुक है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, एकदम स्पोर्टी सी फील देती है ये। और इधर आपको मिल जाते हैं ये ऊपर DRLs हैं, नीचे टर्निंग इंडिकेटर, DRLs LED में है और ये जो है हेलोजन में आपको मिलते हैं। नीचे ड्यूअल बैरल्स आपको मिलते हैं, हेलोजन बेस्ड हेडलाइट्स हैं, लेकिन इनका जो थ्रो है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और ये है गाड़ी की कुछ फ्रंट लुक। डायमेंशंस की बात करते हैं, 1750 mm है इसकी विड्थ। साइड में चलें तो 3991 mm की लेंथ आपको इसमें मिल जाती है। 2450 mm का मिलता है व्हील बेस और 205 mm का अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिल जाता है। टायर्स की बात करें तो MRF के टायर्स आपको मिलने वाले हैं, steel rim with wheel covers, tyre profile 195 60 R 16, 16 inch के टायर्स मिलते हैं। फ्रंट व्हील्स में डिस्क ब्रेक मिलती है और रियर व्हील्स में ड्रम ब्रेक्स। इधर फेंडर पे देखें कुछ डिज़ाइन इधर के जो कि पियानो ब्लैक कलर में है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, थोड़ी सी स्पोर्टी लुक इसको दे रही है और अच्छी लग रही है। ORVM आपको मिलते हैं पियानो ब्लैक कलर में, कितने ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। और ORVM के ऊपर इधर रखा टर्निंग इंडिकेटर। A pillar आपको बॉडी कलर मिलता है, B pillar black colour में और पीछे कोई भी आपको क्वार्टर ग्लास नहीं मिलता। लेकिन इधर C pillar पे आपको जो है ब्लैक कलर की फिनिशिंग दे रखी है जो कि अच्छी लग रही है। गाड़ी की जो ओवरऑल लुक है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लगती है। डोर हैंडल्स आपको पियानो ब्लैक में ही ऑफर किए गए हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। वाइट कलर के साथ तो बहुत ज़्यादा सूट कर रहे हैं। व्हील आर्च क्लैडिंग आपको मिल जाती है। और ये है गाड़ी की साइड प्रोफाइल, देखो यार कितनी ज़्यादा प्यारी लगती है और प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा कम है, इतना कोई हाई फाई प्राइस नहीं है इस गाड़ी का। और ये है गाड़ी की रियर प्रोफाइल, साइड से गाड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। और ये रियर प्रोफाइल है, इसके बारे में बात करते हैं। इधर आपको Renault का लोगो, kiger की बैजिंग, इधर Renault की बैजिंग, ग्लास पे आपको रियर वाइपर डिफॉगर वगैरह कुछ नहीं मिलता, हाई माउंट स्टॉप लैम्प। और ये देखो भाई स्पॉइलर कितना ज़्यादा स्पोर्टी लग रहा है, shark fin antenna piano black colour में। रूफ रेल्स आपको मिल जाती हैं सिल्वर ग्लॉस कलर में, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, बहुत प्यारी सी। इसको कलर जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा चुन चुन के यूज़ किए गए हैं। ये है टेल लाइट का डिज़ाइन, She shape में आपको टेल लाइट्स मिलती है, LED tail lights हैं। ये हो गया टर्निंग इंडिकेटर और ये रिवर्स लैंप। देखो कितनी ज़्यादा प्यारी, रात को जब जलेंगी ना बहुत खूबसूरत लगेंगी। नीचे ये हो गए रिफ्लेक्टर्स और इसमें रियर व्यू कैमरा तो आपको नहीं मिलता, लेकिन 3 पॉइंट्स मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, 1, 2 और ये इधर 3। और ये जो है पूरा रियर बम्पर आपको मैट ब्लैक में दे रखा है, कलर के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और ड्राइवर साइड से डलेगा इसमें fuel, 40 litre fuel tank capacity है। अंदर चलेंगे, चाबी दिखा दूं तो कुछ इस तरह की मिलने वाली है आपको चाबी। एक में आपको मिलती है सेंटर लॉकिंग और दूसरी सिंपल है। चाबी कुछ इस तरह की है, लॉक अनलॉक। इंटीरियर आपको ऑल ब्लैक मिलता है, मैट ब्लैक और पियानो ब्लैक की फिनिशिंग के साथ। तो इसके बारे में आगे बात करेंगे। अभी देख लेते हैं डोर पैनल, ये भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। वैसे पूरा हार्ड प्लास्टिक है, लेकिन इधर ब्लैक कलर में कुछ टेक्सचर है। ये पियानो ब्लैक की फिनिश, ग्रैब हैंडल ये हो गया। चारों पावर विंडोज़ आपको मिल जाती है। विंडोज़ को लॉक करने के लिए ORVM आपको मिलती है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, फोल्ड आपको हाथ से करने पड़ेंगे। नीचे बॉटल होल्डर और फ्रंट में आपको स्पीकर्स मिल जाते हैं। पीछे आपको कोई स्पीकर्स नहीं मिलते, केवल फ्रंट में स्पीकर्स मिलते हैं। डोर हैंडल आपको मैट ब्लैक में ही ऑफर किया गया है। और फ्रंट में ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों हेडरेस्ट जो हैं वो आपको मिलते हैं एडजस्टेबल। सीट्स देखो यार कितनी प्यारी लग रही हैं। ये ग्रे कलर है, ये ब्लैक कलर, देखने में ही काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। कोई सीट कवर वगैरह की ज़रूरत नहीं है। और 4-way manual adjustable driver seat मिलती है आपको। मैनुअल वेरिएंट है, 3 pedals, accelerator, clutch, brake, dead pedal नहीं मिलता आपको। ये हो गया हेडलाइट लेवलाइजर और यहाँ से फ्यूल ओपन होगी। इधर AC vents, finishing piano black की दे रखी है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। अब चलते हैं इसके अंदर और ये है इंटीरियर की लुक। पहले बात करेंगे स्टीयरिंग की, एक बार चाबी लगा देते हैं इसमें। तो ये स्टीयरिंग नॉर्मल स्टीयरिंग आपको मिलता है, कोई भी लेदर वगैरह नहीं है। और स्टीयरिंग की एक बार एडजस्टमेंट देखें तो टिल्ट और केवल टिल्ट ऑप्शन आपको मिलता है। बीच में Renault का लोगो जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खूबसूरत सी डिज़ाइन है यार। इधर एयरबैग की बैजिंग। अब बात करें इसकी सेफ्टी फीचर्स की, तो इसमें आपको मिलते हैं 2 airbag, ABS, EBD, traction control, electronic stability control, hill assist और TPMS जैसे safety features second base model से ही, जो कि मुझे नहीं लगता कोई और कंपनी ऑफर करती है इस प्राइस पे। अभी सामने है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ऑन करके दिखा देते हैं। ये देखो क्या खूबसूरत सी डिज़ाइन है यार, मज़ा आ गया। बात करते हैं इधर टैकोमीटर, जिसमें दे रखी है 6000 तक की RPM, जो कि आपको जब स्टार्ट होगी गाड़ी तभी शो होगी, लाइट्स वगैरह, और स्पीड आपको डिजिटली शो होगी। बीच में MID है, इसमें एक स्टिक दे रखी है जिससे आप अपनी किलोमीटर्स वगैरह की डिटेल्स वगैरह, रेंज वगैरह सब कुछ निकाल सकते हैं, कितनी एवरेज दे रही है सब कुछ आपको इधर शो हो जाएगा। ये है फ्यूल गेज जो कि अभी खाली पड़ा है, ऊपर इंजन टेम्परेचर, और ये कुछ पूरा जो ये सेक्शन है ये वार्निंग सा है।
तो इधर देखिए इसमें आपको स्टीरियो भी मिल जाता है, नॉर्मल ब्लूटूथ और ऑक्स की कनेक्टिविटी के साथ। साथ में फ्रंट में आपको दो स्पीकर्स मिल जाते हैं, रियर में कोई स्पीकर्स नहीं मिलते आपको। ये हो गए एसी वेंट्स, इधर हैजार्ड का बटन, ये लॉक अनलॉक, और ये हो गया ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने का बटन। ये भाई एसी के कंट्रोल्स, इधर कुछ स्पेस है। ये जो सेक्शन है ये अपर वेरिएंट्स में आपको मिलेगा। यहाँ पे कुछ वायरलेस चार्जर वगैरह, यहाँ पे पुश स्टार्ट बटन आपको मिल जाएगा। ये जो है अभी इसमें ब्लैंक छोड़ा हुआ है। नीचे इधर कुछ स्पेस मिल जाता है काफ़ी डीप सब। 5 speed manual gear box, leather wrap. इधर देखें तो ये है भाई स्पेस, देखो कितना अच्छा आपको स्पेस मिल जाता है और आर्मरेस्ट भी मिल जाता है सॉफ्ट टच के साथ। ये हो गई हैंड ब्रेक, डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, क्रोम का एक्सेंट। ग्लव बॉक्स देखें तो काफ़ी अच्छे साइज़ का आपको इसमें ग्लव बॉक्स मिलने वाला है। ये कुछ इधर सेक्शन से बना रखे हैं सामान वगैरह रखने के लिए, आरसी वगैरह और पेपर्स आपके आराम से आ जाएंगे इधर। ऊपर मैनुअली डिमिंग IRVM आपको मिलता है। ड्राइवर साइड आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता, टिकट होल्डर भी नहीं है। मटेरियल जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और ये देखो इधर ही माइक के लिए दे रखे हैं। को ड्राइवर साइड भी आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता और फ्रंट कैबिन लाइट जो है वो आपको मिलती है LED में। एक बार ये देख लो डैशबोर्ड की लुक, और ऊपर ये जो है पियानो ब्लैक की फिनिश है। मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है और अपनी जो राय है वो आप हमें कमेंट्स में बता सकते हो। कमेंट ज़रूर करना कैसी लग रही है। अभी इसको बंद करते हैं और चलते हैं भाई सेकंड रो में। सीट को थोड़ा एडजस्ट कर देते हैं। इधर भी पहले डोर पैनल की बात करेंगे। देखो डिज़ाइन, ये पियानो ब्लैक की फिनिश, ये कुछ texture, grab handle, power window का बटन, नीचे बॉटल होल्डर, स्पीकर के लिए कटआउट दे रखा है, स्पीकर्स केवल फ्रंट में आते हैं। इधर ट्विटर के लिए भी कटआउट दे रखा है। डोर हैंडल आपको मैट ब्लैक में ऑफर किया गया है और ये मिलते हैं भाई लॉक के, इसमें आज भी यही आते हैं। पीछे आपको दो हेडरेस्ट मिलते हैं और दोनों के दोनों फिक्स्ड हैं, एडजस्टेबल नहीं है। बीच में कोई हेडरेस्ट नहीं है और कोई आर्मरेस्ट वगैरह भी नहीं है। तीनों पैसेंजर्स के लिए इधर आपको सीट बेल्ट्स मिल जाती हैं। और अब चलते हैं इसके अंदर, ये बात करते हैं। देखो थाई सपोर्ट अच्छा है, नी रूम अच्छा है, लेग रूम अच्छा है। बीच में ये जो हम्प बिल्कुल फ्लैट है, मानो मत देख लो बिल्कुल फ्लैट। इधर एक 12 वाट का पावर सॉकेट, AC vents आपको मिल जाते हैं। ये हो गए ब्लोअर की स्पीड को एडजस्ट करने के लिए। ओवरऑल सब कुछ सेफ्टी, कंफर्ट, स्पेस बहुत अच्छा है गाड़ी में, एकदम टॉप क्लास। इधर ग्रैब हैंडल आपको मिल जाता है, सेम ऐसा दूसरी साइड, एक फ्रंट में मिल जाता है को ड्राइवर साइड। और बस देख लो एक बार डैशबोर्ड की लुक, कमेंट्स में बताना कैसा लग रहा है। सीधे चलते हैं, दिखाते हैं आपको इसका बूट स्पेस। और हाँ, कोई चीज़ मिस हो गई हो तो कमेंट्स में पूछ लेना। चलते हैं सीधे। सीट्स कंफर्टेबल हैं इसकी काफ़ी।
यहाँ से किया बूट ओपन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन मिल जाता है बूट ओपन करने के लिए। इधर पार्सल ट्रे आपको मिल जाती है और 405 लीटर का मिलता है आपको अच्छा खासा डीप बूट स्पेस, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। इसके नीचे है स्पेयर व्हील, स्पेयर व्हील का साइज़ 165/80 R14, same वही नॉर्मल स्टील रिम। इसको करते हैं बंद और चलते हैं, अब आपको दिखाते हैं इसका इंजन कंपार्टमेंट और बात करते हैं इंजन की पावर वगैरह के बारे में। यहाँ से किया बॉनेट ओपन और ये इसका इंजन, ऊपर इंसुलेशन पैड आपको मिल जाता है, नीचे इंजन गार्ड आपको नहीं मिलता। इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 1 लीटर का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन, जो कि जनरेट करता है 76 bhp की पावर और 96 Nm का टॉर्क। माइलेज आपको लगभग 20 kmpl का निकाल के दे सकते हैं बड़े आराम से सिटी के अंदर। अब इसको करते हैं बंद और बात करते हैं अब इसकी प्राइसिंग वगैरह के बारे में। तो भाई ये थी अभी आपके सामने 2024 renault kiger और ये था इसका RXL second base model. Ex showroom आपको कॉस्ट करता है 6,60,000 रुपये और ऑन रोड आपको फरीदाबाद में सागर मोटर्स पे पड़ जाएगा लगभग 7,60,000 रुपये के आसपास। किसी भाई को ये गाड़ी लेनी हो तो शोरूम के जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, जाओ चेकआउट करो, अपनी गाड़ी बुक करो। इसी के साथ वीडियो को करते हैं बंद। वीडियो चली तो वीडियो को लाइक करना, इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना जो kiger लेने का प्लान कर रहे हैं, हो सकता है वेरिएंट उन्हें पसंद आ जाए। और भाई अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, क्या कर रहे हो यार, कर लो चैनल को सब्सक्राइब। नीचे लाल कलर का बटन है उसको प्रेस करके चैनल हो जाएगा सब्सक्राइब, साथ में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना जिससे आप कोई भी हमारा नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। अभी के लिए बाय बाय, मिलता अगली वीडियो में। जय श्री राम।